Dear Supplier, आईए इस वीडियो में देखें कि कैसे आप मीशो Supplier Panel पर Support Ticket raise कर सकते हैं. मीशो Supplier Panel आपके बिजनस के लिए एक One Stop Solution Center है और आपको बिजनस चलाने के लिए किसी भी Support की जरूरत हो तो आपको इस पेज में मिल जाएगी. इस वीडियो में आप समझेंगे कि कैसे Support Tool यूज़ करके आप Problem Troubleshoot या उसी Problem के लिए टिकेट raise कर सकते हैं. Support Tool यूज़ करने के लिए Supplier Panel में अपनी इमेल आईडी और पासवर्ट डाल कर लॉग इन करें और लेफ्ट साइड पर Support बटन पर क्लिक करें. आप Support पेज पर दो टाब्स देख पाएंगे. Help टाब, यहाँ पर आपको Frequently Asked Question section दिखेगा, जहाँ आप Common Problems जो Suppliers Face करते हैं, देख सकती हैं. आप इन प्राब्लम्स पर क्लिक करके Solve कर सकते हैं. दूसरा टाब है My Ticket टाब, यहाँ पर आपको जो टिकेट्स रेज किये हैं, वो दिख जाएंगे. यह टाब आपको पुराने टिकेट्स का स्टेटस देखने में और ट्राक रखने में हेल्प करेगी. चलिए, अब इन दोनो टाब्स के बारे में और जान लेते हैं. हेल्प टाब के पहले सेक्षिन में आपको सेलर्स के कॉमन क्वेस्चिन्स दिख जाएंगे. रिटर्न या आर्टीयो जैसी जानकारी के लिए आप यहाँ क्लिक करके पढ़ सकते हैं. उसी तरह से, आप Cataloging and Pricing, Orders and Delivery, Payments and Penalties, Inventory जैसे और टॉपिक्स में जान सकते हैं. टॉपिक पर क्लिक करते ही, आपको सारी जरूरी जानकारी दे दी जाएगी, जिन्हें ज्यादा तर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व कर देनी चाहिए. लेकिन अगर फिर भी यहां से दी गई information से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है, तो आप Raise a Ticket पर क्लिक करें. फिर आपको सारी important details आपकी प्रॉब्लम से related अप्लोड करनी पड़ेगी, जिससे की हमारी support team आपकी अच्छे से मदद कर पाए. Details अप्लोड करनी के लिए हर प्रॉब्लम की अलग-अलग requirement हो सकती है, तो ध्यान रखें कि आपके पास अपनी प्रॉब्लम की सारी details अवेलिबल हैं. कोई भी attachment अप्लोड करते वक्त, ध्यान रखें कि maximum file size 25 MB से ज्यादा नहीं होना चाहिए. अगर आपका file size 25 MB से ज्यादा भड़ा है, तो आप online compressor यूज़ करके file का size कम कर सकते हैं. एक बार submit क्लिक करने के बाद ticket raise हो जाएगा. फिर आप my ticket option पर क्लिक करके देख सकते हैं. My ticket option आपको सारे tickets दिखा देगा, जो आपने panel द्वारा raise किये हैं. आपको ticket raise होने की date और time भी दिख जाएगा. उसके साथ साथ ticket ID, issue, latest update और ticket का status भी दिखा देगा. व्यूपर क्लिक करने के बाद आप उस ticket से संबंधित सारी जानकारी देख पाएगे. टिकेट स्टेटस तीन तरह के होते हैं. जब ticket raise होगा, तो status होगा issue raised. जब टिकेट पर team काम कर रही होगी, तो status होगा in progress. और जब issue solve हो जाए, तो status closed हो जाएगा. टिकेट resolve होने के बाद भी, supplier के पास 48 घंटे होंगे, वापस से ticket reopen करने के लिए. और ये option आपको closed status के बाद ही दिखेगा. आप हमारे साथ Feedback बटन पर क्लिक करके अपना Feedback शेयर कर सकते हैं. 5 स्टार मतलब सबसे अच्छा, और एक मतलब सबसे कम. Support टाप को यूज़ करके आप मीशो पर आसानी से business कर सकते हैं.